हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल नेक्स्ट रोजगार में। और इस वीडियो में हम बात करेंगे स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत कबीरधाम जिले में आई हुई वैकेंसी के बारे में। तो ये वैकेंसी का डिटेल में यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग विवरण, ये देख सकते हैं। क्लास फोर के लिए यहाँ पे चार पदों पे वैकेंसीज़ हैं और देखेंगे एमपीडब्ल्यू के अंतर्गत भी चार पदों पे वैकेंसीज़ है। जूनियर सेक्रेटरियल असिस्टेंट की चार वैकेंसीज़ हैं, स्टाफ नर्स की भी चार वैकेंसीज़ हैं। अगर हम यहाँ पर देखें कैटेगरी वाइज वैकेंसी को तो क्लास फोर के अंतर्गत देखेंगे यूआर में दो पोस्ट है, एसटी के लिए एक पोस्ट है और ओबीसी के लिए भी एक पोस्ट है। और इसके लिए टेंथ पास मांगा गया है क्लास फोर के लिए। और इसके लिए वॉक इन इंटरव्यू आपके 12 अप्रैल 2022 को आयोजित किए जाएंगे। अगर सैलरी की बात करें तो यहाँ पे टेन थाउजेंड आपको मिलने वाली है। एमपीडब्ल्यू के लिए बात करें तो ट्वेल्थ मांगा गया है बायोलॉजी सब्जेक्ट से। उसके बाद यहाँ पे एक साल का आपका मल्टीपर्पज़ वर्कर में एक साल का डिप्लोमा मांगा गया है या फिर इक्विवेलेंट डिग्री मांगी गई है, सॉरी इक्विवेलेंट आपका ट्रेनिंग मांगा गया है। और साथ ही साथ यहाँ पर आपके छत्तीसगढ़ पैरामेडिकल काउंसिल से आपका लाइव रजिस्ट्रेशन होना अनिवार्य है। इसके लिए सैलरी की बात करें तो चौदह हज़ार आपको दी जाएगी। और यहाँ पर बारह अप्रैल की डेट पे 2022 पे भी इसका इंटरव्यू लिया जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं उसी तरीके से जूनियर सेक्रेटरियल के लिए भी चार पोस्ट हैं और पदों का विवरण सेम है लगभग। और यहाँ पर कंप्यूटर ट्वेल्थ प्लस एक साल का कंप्यूटर डिप्लोमा मांगा गया है। और सैलरी की बात करें तो बारह हज़ार यहाँ पर भी मिलने वाली है। उसी तरीके से स्टाफ नर्स की बात करें तो इसके लिए भी चार पोस्ट हैं। और यहाँ पर क्वालिफिकेशंस की बात करें तो बीएससी नर्सिंग या पोस्ट बीएससी नर्सिंग मांगा गया है या फिर जीएनएम या <clears throat> मांगा गया है। और यहाँ पर देखेंगे live registration nursing council Chhattisgarh से होना अनिवार्य है। और इसके लिए सैलरी सोलह हज़ार पाँच सौ रुपये मिलने वाली है। उन्नीस तारीख के डेट पे ये इंटरव्यू आयोजित किए जाएंगे। जूनियर सेक्रेटरियल के लिए तेरह अप्रैल 2022 को, तो ये देख लेंगे आप। अगर हम यहाँ पे भर्ती में लगने वाले शुल्क की बात करें तो यहाँ पर देख सकते हैं, अगर विकलांग, अनुसूचित जाति, जनजाति या महिला कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं तो आपको सौ रुपये के डिमांड ड्राफ्ट बनवाने पड़ेंगे, या अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए दो सौ और अनारक्षित के लिए जनरल कैटेगरी के लिए तीन सौ यहाँ पे डिमांड ड्राफ्ट आपको लगने वाला।
देखेंगे डिमांड ड्राफ्ट जो आपका रहेगा वो district district health society Kawardha के नाम से आपको डीडी बनवाना है डिमांड ड्राफ्ट। और इसमें जो एप्लीकेशन का फॉर्मेट दिया हुआ है उसके साथ में आपको भर के ये सारे डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं, जैसे कि आपका ट्वेल्थ का है और शैक्षणिक योग्यता से संबंधित या फिर ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री, साथ ही साथ यहाँ पर देख सकते हैं ये सारी ही डिग्रियाँ और प्रमाण पत्र आपको लगने वाली है। आप लोग अप्लाई करने से पहले केयरफुली पढ़ लीजिएगा। ये देख सकते हैं ये एप्लीकेशन का फॉर्मेट है, इसको भर लेना है। और यहाँ पर लिखा हुआ है वॉक इन इंटरव्यू कहाँ पे होगा, तो वॉक इन इंटरव्यू कार्यालय मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी कार्यालय में आयोजित की जाएगी। और यहाँ पर देख सकते हैं पंजीयन का टाइम दस से सुबह साढ़े सुबह दस से बारह बजे के बीच में। देन उसके बाद सूची का प्रकाशन डेढ़ बजे किया जाएगा पात्र कैंडिडेट की। उसके बाद फिर दावा आपत्ति का टाइम दिया जाएगा, फिर उसके बाद इंटरव्यू के प्रोसेस चलेंगे। तो I hope ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, धन्यवाद। बने रहिए नेक्स्ट रोजगार के साथ।